हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कक्षा नौ के हिंदी के अर्धवार्षिक परीक्षा के पेपर को देखने वाले हैं। आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन प्रश्नों को आपको पूरा करके देखना है और प्रश्नों को उत्तर को पूरा जानकर जाना है। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे आपने पहला क्वेश्चन दिया हुआ है। पहला क्वेश्चन दिया कि भारतेंदु युग के लेखक नहीं है, यानी भारतेंदु युग के लेखक कौन है? जो प्रताप नारायण मिश्र है भारतेंदु युग के लेखक हैं। बालकृष्ण भट्ट भी है, लाला श्रीनिवास दास भी है। लेकिन जो प्रेमचंद एक छायावादी कवि है, यानी छायावादी के युग के लेखक हैं, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ये प्रेम भारतेंदु युग के लेखक नहीं है। दूसरा क्वेश्चन दिया कि साखी शब्द रमैनी किसकी रचना है? तो आप जानते हैं कि साखी शब्द रमैनी कबीरदास की रचना है। इन तीनों को मिला दिया जाता है तो इनकी रचना होती है बीजक। कौन सी रचना होती है? बीजक होती है कबीरदास की। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि गोदान किस विधा की रचना है? तो गोदान जानते हैं प्रेमचंद की रचना है। किसकी? प्रेमचंद की रचना है। गोदान एक उपन्यास है। गोदान क्या है? एक उपन्यास है। उसके बाद कहा है कि अज्ञान का विलोम क्या होता है? तो अज्ञान आप सभी जानते हैं, अज्ञान का विलोम हो जाएगा ज्ञान। वेरी सिंपल क्वेश्चन दिया हुआ है। उसके बाद कहा है कि कमल, राजीव, जलज और नलिन आदि के का क्या कहलाते हैं? तो आप जानते हैं कि कमल, राजीव, जलज ये सभी किसके? कमल के पर्यायवाची शब्द हैं। तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। तो रामय रूप में राम का क्या है? यानी रामय रूप में जो राम का तृतीया विभक्ति द्विवचन है। कौन सी? तृतीया विभक्ति द्विवचन है। उसके बाद कहा है कि यथाशक्ति में समास विग्रह कीजिए। यथाशक्ति का मतलब शक्ति के अनुसार, यथा प्लस शक्ति यानी शक्ति के अनुसार option number B is right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद अगला है कि भारतेंदु युग के पूर्व हिंदी गद्य के लेखक का नाम ज्ञात कीजिए। तो भारतेंदु युग के पूर्व हिंदी गद्य के लेखक प्रताप नारायण मिश्र हो जाते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन नौवां दिया कि हिंदी विकास में सर्वाधिक योगदान देने वाली पत्रिका कौन है? तो आप जानते हैं हिंदी विकास में सर्वाधिक योगदान देने वाली पत्रिका सरस्वती पत्रिका है। कौन सी पत्रिका है? सरस्वती पत्रिका है। उसके बाद है कि सरस्वती पत्रिका के प्रसिद्ध संपादक कौन है? तो आप जानते हैं सरस्वती पत्रिका का जो प्रसिद्ध संपादक है महावीर प्रसाद द्विवेदी है। लेकिन पूछा जाए कि सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन पहली बार किसने किया था? तो श्याम सुंदर दास ने किया था। आपको ये राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन पूछे कि इसका जो प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध संपादक किसे माना जाता है? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी को माना जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि भारतेंदु युग के लेखक कौन है? तो आप ऊपर भी पढ़ कर आए हैं, तो बालकृष्ण भट्ट एक भारतेंदु युग के लेखक हैं। उसके बाद बारहवां क्वेश्चन दिया कि कवि वचन सुधा के संपादक कौन है? तो कवि वचन सुधा के संपादक जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र है। कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र है। बात निबंध के लेखक कौन है? तो आप जानते हैं कि बात निबंध के लेखक प्रताप नारायण मिश्र है। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है कि मंत्र कहानी के कहानीकार कौन है? तो आप जानते हैं मंत्र कहानी जो के जो कहानीकार हैं मुंशी प्रेमचंद है। एकांकी में कितने अंक होते हैं? इसमें खुद ही लिखा है एकांकी, तो इसमें केवल एक अंक होते हैं। हिंदी का प्रथम नाटक कौन था? तो हिंदी का जो प्रथम नाटक था वह नहसु था। कौन था? नहसु था। उसके बाद कहा है कि उपन्यास सम्राट किसे कहा जाता है? तो उपन्यास सम्राट प्रेमचंद को कहा जाता है। गिल्लू विधा है, गिल्लू कौन सी विधा है? तो गिल्लू एक कहानी है। गिल्लू क्या है? एक कहानी है। उसके बाद कहा कि दीपदान लेखक के स्त्री पात्र कितने होते हैं? तो दीपदान एक एकांकी है, इसमें केवल एक अंक होता है, जिसके जो दीपदान के लेखक पूछे तो राम कुमार वर्मा है। कौन है? राम कुमार वर्मा दीपदान के लेखक हैं। उसके बाद कहा है कि दीपदान एकांकी में कुंवर सिंह उदय सिंह को सुरक्षित करने के लिए बाहर ले जाता है, तो किसको ले जाता है? तो पन्ना को ले जाता है। खंड ब में आपको प्रश्नों का उत्तर देना है। इसका क्या करना है? गद्यांश पर आधारित प्रश्नों का उत्तर देना है। इस गद्यांश को पढ़कर नीचे जो दिया गया है उसका उत्तर आपको दे देना है। उसके बाद यहाँ निम्नलिखित पद्यांश के आधार पर उत्तर देना जो पद्यांश में दिया हुआ है। उसके बाद तेईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तो तेईस नंबर दिया है कि निम्नलिखित में से संस्कृत संदर्भ सहित अनुवाद लिखना है, तो आपको इस संस्कृत को पढ़कर इसका अनुवाद लिख देना है, किस पाठ से लिखना लिखना है, इसका संदर्भ लिख देना है और इसका सारांश भी लिख देना है, यानी इसका क्या लिखना है, व्याख्या कर देना है, जो इसने अनुवाद कहा है उसी के बारे में लिखना है। उसके बाद कहा है कि उसके बाद तेईस नंबर क्वेश्चन दिया कि निम्नलिखित संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित क्या करना है, हमें व्याख्या नहीं करना है, अनुवाद करना है। संदर्भ का मतलब इसका आपको लिखना है, संदर्भ का लिखना है, संदर्भ का मतलब किस पाठ से लिया गया है। उसके बाद इसका अनुवाद आपको कर देना है। रामकृष्ण एक विलक्षण महापुरुष भवता तस्य विषय आत्मना गंधिना उक्तम परम हास्यम रामकृष्णम जीवन चरितम धर्मा प्रयोगन विरले विद्यते तस्यम जीवनम अभ्यसम ईश्वरादर्शनम शक्ति प्रदत्त तस्य विचरण न केवलम कश्यप स्थानिक ज्ञानवाची अपितु तस्य जीवनम ग्रंथम पष्टाम अस्ति जीवनम अहिंसाय। तो इसके बारे में आपको लिख देना है, अर्थात इसका क्या करना है, आपको अनुवाद कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, इसका खद्य निम्नलिखित पद्यांशों में इसका आपका संदर्भ सहित इसका अनुवाद करना है, चक्षुषा मानस कर्मणा और वर्तनम। और उसके बाद दीपदान एकांकी के पात्र का में पन्ना का वर्णन कर देना है। निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देना है, चाहे प्रताप नारायण मिश्र का, महादेव वर्मा, मुंशी प्रेमचंद या रविन्द्रनाथ टैगोर में से किसी में एक देंगे, आपको चार नंबर मिल जाएगा। उसी प्रकार कवि कवियों में लिखना है, कबीरदास, रहीमदास, जयशंकर प्रसाद में किसी एक के बारे में अपनी पाठ्य पुस्तक से याद किया हुआ एक आपको श्लोक लिख देना है, जिसमें सबको दो नंबर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ संस्कृत का क्वेश्चन दिया तो आपको संस्कृत के क्वेश्चन का इसमें अनुवाद यानी इसका उत्तर संस्कृत में ही देना है। उसके बाद लोकोक्ति दिया है, उसका अर्थ बताना है। कहा है कि कान में तेल डालना, कान में तेल डालने का मतलब है बात को न सुनना। उसके बाद कहा है कि ऊँट के मुंह में जीरा, ऊँट के मुंह में जीरा का मतलब कोई अधिक खाने वालों को थोड़ा कम देना, वही होता है। अपना हाथ जगन्नाथ का मतलब अपना काम स्वयं करना हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दांत खट्टे करना। दांत खट्टे का मतलब होता है पूर्णतः किसी को पराजित कर देना, उसी को कहते हैं दांत खट्टे करना। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन दिया कि आप वर्षा में भीगने के कारण बीम पड़ जाते हैं। अतः अपने प्रधानाचार्य के एक क्या लिखना, अवकाश पत्र लिखना है छुट्टी के लिए, इसको अवकाश पत्र आपको लिख देना है।